हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए Differential Geometry में 100% इंपॉर्टेंट एक आर्टिकल है WEINGARTEN Equations, इनको आज प्रूफ कराऊंगा और उम्मीद करता हूं कि 100% ये एग्जाम में आएंगी। तो देखते हैं आज WEINGARTEN equation कैसी होती है। तो ये WEINGARTEN equation लिख के भी आ जाता है या ऐसे आता है statement and prove that Weingarten equation. तो इसकी छोटी सी सिंपल मैंने दो लाइन लिखी है, वो बहुत जरूरी है। जब आर्टिकल आप प्रूफ करेंगे तो छोटा सा Statement होना चाहिए। तो बहुत ही सिंपल वे में मैंने जो बनाया है इसका Statement और बहुत ही सिंपल वे में ये प्रूफ की है। उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी। और हाँ, अगर कोई टॉपिक आपको सर्च करना है तो बस उसके साथ चैनल का नाम जोड़ दीजिए, सारा टॉपिक ऊपर निकल के आ जाएगा। मैंने वीडियो का भंडार डाला हुआ है और फिर भी नहीं निकलता तो आप कमेंट कर दीजिए, उसी कमेंट में उस वीडियो की लिंक भेज दूंगा मैं आपके लिए, ठीक है। और जैसे ही आपके पेपर खत्म हो जाए तो आप कंपटीशन के लिए लग जाइए, एक डेढ़ महीने कंपटीशन की तैयारी कर लीजिए। और मेरा सेकंड चैनल है entrance exam by BP sir, उस पर मैंने कंपटीशन की सारी वीडियो अपलोड कर रखी है, बस एक बार सर्च करके देखिए entrance exam by BP sir. तो चलिए पहले इसे हम Statement लिखते हैं। इसका बहुत ही सिंपल वे में बताया है। एक एन मैं यूनिट वेक्टर ले रहा हूं, यूनिट वेक्टर तो टेंजेंट पे भी है, प्रिंसिपल नॉर्मल पे भी है और बाय नॉर्मल पे भी है। तो यहाँ प्रिंसिपल नॉर्मल वाला हम एक टेन वो जो है यूनिट वेक्टर लेंगे, उसका फिर डेरिवेटिव करेंगे आगे फर्स्ट पार्ट और सेकंड के अकॉर्डिंग, फिर उन दोनों का एन के साथ परपेंडिकुलर करेंगे। और हमारे पास दो वेक्टर होते हैं आर वन और are to, उनके साथ लीनियर कॉम्बिनेशन करेंगे। बस ये लाइन लिखनी है, लिख दूं, चलिए। Let n be unit vector, then its derivative n1 and n2, और क्या है ये r perpendicular to n के। देखो इसी के दो डेरिवेटिव करिए फर्स्ट और सेकंड के अकॉर्डिंग, और फिर उनका इसके साथ परपेंडिकुलर किया गया है। Let r1 and r2 be two vector, स्वाभाविक है टेंजेंट पे और उन पर वहां पे प्रिंसिपल नॉर्मल पे दो वेक्टर होंगे। मैंने r1 और r1 to vector ले लिए जिनके साथ लीनियर कॉम्बिनेशन बनाऊंगा। Two vector, then linear combination, linear combination of r1 and r2 are known as Weingarten equation such that H square N one equal F M minus G L, बाहर R one plus F L minus E M, बाहर are to. दूसरा H square N two equal F N minus G M, बाहर R one plus F M minus E M, बाहर are to. ये प्रूफ करके दिखानी है। फिर समझ लो, आप एक यूनिट वेक्टर लेंगे एन, उसका डिफरेंस करेंगे फर्स्ट और सेकंड के अकॉर्डिंग। फर्स्ट को हम एन वन से रिप्रेजेंट करेंगे और सेकंड को एन टू से, तो एन वन एन टू आ गए, उन दोनों की परपेंडिकुलर दिखाएंगे, दिखाते नहीं है, लिखेंगे नहीं फिर तो बहुत बड़ा हो जाता। कोई से दो वेक्टर लेंगे आर वन और are to, तब लीनियर कॉम्बिनेशन बनेगी, तो वो जो इक्वेशन बनेगी उन्हें हम कहते हैं WEINGARTEN Equations, जो ये हैं। अब ये तो हो गया Statement, क्योंकि प्रूफ करने के लिए Statement लिखना जरूरी है। अब इसे हम प्रूफ करते हैं, तो यहां तक तो इसी को उतार देना प्रूफ में, बाकी फिर सॉल्यूशन है सिंपल, जैसे प्रूफ इसी को लिखूंगा, let N be unit vector, then its derivative derivative n1 and n2, और क्या है ये, are perpendicular to n. Let r1 and r2 be two vector, तब लीनियर कॉम्बिनेशन, लीनियर कॉम्बिनेशन जो बनेगा वो क्या बनेगा, n1 के लिए a r1 plus b r2 और n2 के लिए c r1 plus d r2। इसे फर्स्ट मान लीजिए, इसे second, where A B C D ये क्या चीज है, स्केलर है ये। तो मैंने यही लाइन लिखी है, लीनियर कॉम्बिनेशन बनाना आप जानते हैं, मैं बार बार कई बार बता चुका हूं, ये बस निकालना है आपको। इसके बाद अगर आपने फर्स्ट फंडामेंटल थ्योरम पढ़ी हो और सेकंड फंडामेंटल थ्योरम पढ़ी हो तो वहां L M N first fundamental में, सेकंड में और वहां में E F G first fundamental में, ये सब तुम्हें मालूम होनी चाहिए, उनकी वैल्यू क्या क्या होती है। और यहां मैं लिख रहा हूं, आप चिंता ना करें, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। बस आपसे यही उम्मीद रखता हूं कि कम से कम अपने एक दोस्त को मेरी वीडियो जरूर शेयर करें, ठीक है। आइए तो मैं वो बात लिख रहा हूं रफली, यहां लिखे देता हूं। फर्स्ट फंडामेंटल कोफिशिएंट में ई इक्वल ये मालूम होना चाहिए आर वन का स्क्वायर होता था, F equal R one dot R two या R two dot R one, G equal R two का स्क्वायर, और एल इक्वल होता था माइनस के एन वन आर वन, और एम इक्वल होता था माइनस के एन वन are to या minus N two R one और एन इक्वल होता था माइनस के एन टू are to. तो ये आपको याद रखने मैंने प्रूफ कराया तुम्हारे लिए, ठीक है। चलिए अब इस पहली वाली इक्वेशन के साथ हम R1 और R2 का डॉट प्रोडक्ट करेंगे, ठीक है। क्लियर समझ में आ गया, वो बात लिख रहा हूं। By equation first dot product with respect to R1 and R2। तो इसके साथ यहां करेंगे तो आप लिखेंगे R1 dot N1, इसके साथ करेंगे तो यहां ए आर वन का स्क्वायर हो जाएगा, इसके साथ डॉट करेंगे तो B R one R two. This implies R one N one की वैल्यू आपकी ये रही माइनस एल हो जाएगा, माइनस देखो ये माइनस है तो इधर हो जाएगा माइनस एल इक्वल, इसकी जगह पर ए आर वन की जगह पर ई लिख रहा है plus B R one R two की जगह पर एफ लिख रहा है। कोई परेशानी? अब are to की डॉट करो इसी में, पहले वाले में अब are to की डॉट करो, R two dot N one, यहां are to की डॉट करोगे तो A R two R one और ऊपर इसमें करोगे तो बी are to का डॉट। एक बार इसमें आर वन की डॉट कर दी और एक बार इसमें are to की डॉट कर दी। This implies R two dot N one, ये रहा R two dot N one minus के एम हो गया, ए ये R two dot R one या R one dot R two एक ही बात होता है, ये एफ हो गया plus B R two dot का स्क्वायर जी हो गया। कोई बड़ी बात तो नहीं है। चलिए अब इसे एक साथ लिख लो यहां पर, A E plus B F और एल इधर जाके प्लस में हो जाएगा ऐसे इक्वल टू जीरो। इसे लिखो ए एफ बी जी, ये इधर जाके प्लस एम। यहां से हम वज्र गुणन विधि द्वारा या क्रॉस मल्टीप्लिकेटिव मेथड द्वारा ए बी का मान निकालेंगे, जैसे आपने नाइन्थ या टेंथ क्लास में इक्वेशन सॉल्व की हो। कैसे? यहां ए इक्वल बी इक्वल और ये वन, ए को दबाएंगे तो F M minus G L, देख लो इसे दबाएंगे तो F M minus G L, अब बी को दबाएंगे तो एफ एल, बी को दबाएंगे F L minus E M, इसको दबाएंगे E G minus F square, और ये एच स्क्वायर के बराबर होता है। मैं यहां लिखे देता हूं वन अपॉन, इसको हम क्या लिख सकते हैं एच स्क्वायर। ए की वैल्यू आप निकालेंगे तो ये ऊपर जाएगा ऐसे F M minus G L upon H square. B की वैल्यू निकालेंगे तो ये वाला ऊपर जाएगा F L minus E M upon H square. A और बी की वैल्यू फर्स्ट में आप रख देंगे, लाई ऑन फर्स्ट। तो यहां एन वन इक्वल ए की जगह पर वैल्यू रखिए ए की, F M minus G L upon H square into R one. R one में ऐसे यहां लिखे देता हूं, बी की वैल्यू लिखिए F L minus E M upon H square, यहां R two, H square common लेकर इधर चला जाएगा, H square N one equal F M minus G L बाहर R one plus F L minus E M बाहर are to, ये आर स्क्वायर नहीं है are to. तो आप देखेंगे पहली equation F M minus G L F L minus E M R two, पहली इक्वेशन प्राप्त हो गई। अब हमने क्या किया था, equation first dot product with respect to R one R two, बस यहां सेकंड इक्वेशन लिखना है, फिर यही प्रोसेस अपनाना है, ठीक है। तो आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं इधर साफ करके दोबारा प्रूफ करूंगा। तो ये प्रूफ करनी है, यहां से कर लूंगा साफ, इतना यहां तक, तो इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए, तो वो सेकंड इक्वेशन यहां थोड़ी मिस्टेक सी लगा दी थी, उसे सही कर लेना, वो मैंने यहां लिख दी है। अब इसमें फिर वही आर वन are to की डॉट करते हैं, यहां ये सेकंड इक्वेशन मैंने यहां लिख दी, तो बस इसकी जगह पे लिखना है by equation second dot product with respect to R1 and R2। तो इसके साथ पहले R1 की डॉट करेंगे, तो यहां R1 dot N1 equal to C R one का square plus D R one R two. अब यहां R1 N1 की जगह पे आप लिखेंगे minus L, R one N one की जगह पर क्या लिखेंगे, एन टू है, ये गलती कर दी मैंने, N two, N two C R one की डॉट होगी, इसमें R one R one R one, तो R one N two, R one N two की वैल्यू एम है, तो यहां माइनस के एम होगा, इसकी जगह पर हो जाएगा सी ई या ई सी लिख दीजिए, सी और आर वन का स्क्वायर ई प्लस डी, यहां आर वन are to को एफ कहते हैं, डी एफ। अब इसमें are to की डॉट करेंगे आप ऐसे, तो यहां C R one R two plus D R two का square, R two N two को आप माइनस एन कहते हैं, तो यहां माइनस एन, इसकी जगह पर सी एफ और इसकी जगह पर D G, G equal to R two का स्क्वायर। इसे आप कैसे लिख सकते हैं, यहां लिखूंगा C E plus D F और ये एम इधर जाएगा इक्वल टू जीरो। इसे कैसे लिखेंगे, C F plus D G, ये इधर जाएगा प्लस के एन हो जाएगा इक्वल टू जीरो। जैसे ये इक्वेशन सॉल्व करी थी ऐसे ही इनको सॉल्व करते हैं, तो यहां सी, यहां डी और यहां वन। सी दबाएंगे, F N minus G M एफ एन माइनस के G N, F N minus के जी एम आएगा, यहां जी एम है। डी दबाएंगे तो F M minus E N, F M minus E N, और इसको दबाएंगे तो E G minus F square, और इसको हम कहते हैं one upon H square. C की वैल्यू निकालेंगे तो ये ऊपर चला जाएगा, F N minus G M upon H square, D की वैल्यू तो ये ऊपर जाएगा, F M minus E N upon H square. अब ये वैल्यू सेकंड में रखी जाएंगी, जैसे ये वैल्यू लाई ऑन फर्स्ट, तो अब यहां लिखेंगे लाई ऑन सेकंड, तो यहां एन टू, सी की वैल्यू ये रही F N minus G M बाहर R one upon H square plus D की वैल्यू ये रही F M minus E N बाहर R two upon H square, H square इधर चला जाएगा, N two H square equal F N minus G M बाहर R one plus F M minus E N बाहर आर टू। तो एक तुम्हारी इक्वेशन ये दोनों मैंने प्रूफ कर दी। कहां है ये वाली इक्वेशन, इसे मैं ए कह दूं और इसे B. Here A and B are are Weingarten equation. अगर न दिखाई दे रहा हो तो A and B, here A and B are Weingarten equation, या आर कॉल्ड, कॉल्ड और लगा देना C A, C A double L D called और लगा देना। Here A and B are called Weingarten's equations. तो ये वीडियो कैसी लगी प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लेनी, आगे की नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन फिर आपको नहीं पहुंचेंगे, ठीक है।